हेलो दोस्तों, मार्च एक ऐसा महीना होता है जहाँ पे सर्दी के फूल ख़त्म नहीं होते, बट समर के प्रिपरेशन हमको करनी है। गर्मी के जो भी सारी फूल के पौधे रहते हैं उसको अभी से प्रिपेयर करना रहता है ताकि समर में हमें अच्छी फ्लावरिंग मिल सके। समर के जो भी सारे पौधे रहते हैं उसमें बहुत सारे काम करना रहता है। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कौन कौन से काम अभी हमें करनी चाहिए। तो पहला है प्रूनिंग। प्लांट में हेवी फ्लावरिंग चाहते हैं तो प्लांट के पुराने ब्रांचेस को तो काटना ही पड़ेगा, क्योंकि काटने पर उससे जो भी नए ब्रांचेस आते हैं उसमें ढेर सारी कलियाँ आता है और प्लांट बहुत सारे फ्लावर प्रोड्यूस करता है। तो प्रूनिंग के बाद आप देख सकते हैं न्यू ब्रांचेस का आना स्टार्ट हो चुका है। ये है मेरे हिबिस्कस के प्लांट और इसमें अभी बहुत अच्छे से ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है। प्रूनिंग के वक्त कौन सी खाद मैंने इसमें डाली थी आइए मैं बताती हूँ। तो दूसरा है कंपोस्टिंग, यानी कि प्लांट को खाना देना चाहिए। अगर हम खाना नहीं देंगे तो प्लांट फ्लावर प्रोड्यूस कैसे करेगा। हमें सारे प्लांट में खाद डालनी है तो एक अच्छे अमाउंट में खाद हमको ले लेना है। उसके बाद जो कोई भी बायो फर्टिलाइजर आपके पास है उसको आप ऐड कर सकते हैं। इसके बाद बोन मील, हॉर्न मील और नीम खली, ये सबको आप मिला सकते हैं इसमें, क्योंकि इससे प्लांट को नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास मिलता है। और इसके साथ हम डालेंगे सीवीड ग्रेन्यूल्स। सीवीड एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है तो इसको हम आसानी से यूज कर सकते हैं और इससे प्लांट में अच्छी ग्रोथ होती है। तो ये फर्टिलाइजर एक महीने पहले प्रूनिंग के वक्त मैंने प्लांट में डाली थी। एक महीने बाद यही खाद सारे प्लांट में फिर से डालूँगी। तो खाद डालने से पहले पॉट के ऊपर हिस्से की मिट्टी को थोड़ी सी लूज करनी है। कोई भी टूल आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद हमको कंपोस्ट डालना है। एक अच्छे अमाउंट में कंपोस्ट इसमें डालना है क्योंकि क्योंकि बड़े प्लांट में थोड़ी सी ज़्यादा कंपोस्ट चाहिए। थर्ड है मल्चिंग। तो समर आने वाला है, जो भी प्लांट आपके सूख जाते हैं शाम को, उसके ऊपर आप कोई भी चीज़ से, जैसे कि सूखे पत्ते, राइस हस्क और फिर कोकोपीट, इससे आप मल्चिंग कर सकते हैं। इसमें से कोई भी चीज़ अगर आपके पास है तो जो कोई भी प्लांट आपकी डिहाइड्रेट हो जाता है उसके ऊपर एक इंच तक आप डाल सकते हैं। इससे प्लांट हमारे डिहाइड्रेट नहीं होंगे। इससे आपको दो बार पानी देना नहीं पड़ेगा प्लांट को। तो इस तरह से मैं सारे प्लांट में खाद डाल चुकी हूँ। तो खाद डालने के बाद पानी ज़रूर देना चाहिए, तो इस बात का ध्यान ज़रूर रख लें। तो ये है मेरा एक साल पुराना मंडेविला का प्लांट और इसमें अभी ग्रोथ स्टार्ट हो चुका है और फ्लावरिंग भी आप देख सकते हैं। तो इसके बाद है रिपोर्टिंग। जो भी हमारी हार्डी प्लांट रहता है जो कि समर में फ्लावरिंग करेगा उसकी हमें रिपोर्टिंग करनी चाहिए। जैसे कि ये मेरा आलमंडा का प्लांट, इसको मैंने सिर्फ सैंड में लगाई थी, एक कटिंग ही इसमें ग्रो की थी, तो इसकी ग्रोथ आप देख सकते हैं। तो आज इसको मैं रिपोर्टिंग करूंगी। तो इस प्लांट को लगाने के लिए कम से कम 12 इंच का पॉट तो हमें लेना चाहिए। तो ये है इसके सॉइल मीडिया। इसको लाइट वेट बनाने के लिए वुड की जो छोटी छोटी स्लाइस रहता है उसको मैंने यहाँ पे यूज़ की है। इसके साथ साथ जो भी सारे समर में फ्लावर खिलेंगे, उस सब के प्लांट को हमें रिपोर्टिंग करनी है, क्योंकि अभी रिपोर्टिंग नहीं करेंगे तो समर में अच्छे फ्लावर नहीं मिलेंगे हमको। तो रिपोर्टिंग के बाद चौथा नंबर पर है समर फ्लावर प्लांट की प्रिपरेशन। समर फ्लावर प्लांट में अधिकतर ज़्यादा फूल आते हैं पर्सलाइन और पटोलाका में तो इसकी प्रिपरेशन आप कर लीजिए, इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होती है। उसके बाद है भिनका, इसकी मैंने सीडलिंग कर ली थी तो इसमें छोटे छोटे बहुत सारे पौधे हो गए हैं। तो इसके बाद है अपराजिता, इसकी भी आप सीड अभी लगा सकते हैं। और इसके बाद मैरीगोल्ड भी समर में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करती है। जो भी सारे सीड्स समर के होते हैं उसके आप सैपलिंग अभी से लाके लगा सकते हैं। समर फ्लावर प्लांट में इस प्लांट मेरा मोस्ट फेवरेट है, लोटस प्लांट। इसकी मैंने कुछ दिन के पहले रिपोर्टिंग की थी और इसमें अभी बर्ड्स आ चुकी है, ये आप देख सकते हैं। तो इसके साथ इसको आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक रनर कई दिन से पड़ा हुआ है और इसमें अभी रूटिंग अच्छे से स्टार्ट हो चुकी है, तो इसको भी रिपोर्टिंग कर लूँगी। तो इसके साथ समर की फ्रूट प्लांट भी आप लगा सकते हैं, जैसे कि एप्पल बेर, आम और अमरूद का पौधा, ये सब आप लगा सकते हैं अभी। ये सब बहुत अच्छे से फ्रूटिंग करती है इस समय पर। जो ग्राफ्टिंग वाले पौधे होते हैं उसमें छोटे प्लांट में फ्रूट आ जाते हैं। तो ये है मेरा ड्रैगन फ्रूट का प्लांट, तो इसको भी मैं इस साल ऐड कर रही हूँ मेरे गार्डन में। इसके साथ पांचवा नंबर पर है prepare vegetable plants without pot. तो विदाउट पॉट के हम कैसे वेजिटेबल प्लांट ग्रो कर सकते हैं, तो इसको कैसे यूज करें आइए देखते हैं। तो इसके नीचे की तरफ दो साइड को अंदर की तरफ इंसर्ट करना है और इसकी ऊपर के हिस्से को भी अंदर की तरफ इंसर्ट कर लेना है। और इसके बाद हमारे प्लांटर तैयार है और इसके नीचे ड्रेनेज होल बनाना ना भूलें। तो इस तरह से मैंने ड्रेनेज होल बना ली है और ये आप देख सकते हैं एक क्रिसंथेमम का प्लांट मैंने इसमें लगाई है और इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। और ये दो मिर्ची का प्लांट भी मैंने इसमें लगाई है और इसमें आप मिर्ची देख सकते हैं और अच्छे से पौधा ग्रो कर रहा है। ये तीन बैग मैंने प्रिपेयर की है बादाम लगाने के लिए। तो ये है बादाम की प्लांट, छोटी छोटी बीज मैंने इसमें लगाई थी और इसकी प्लांट अभी ग्रो कर चुका है अच्छे से, तो इसको मैं इसमें ट्रांसप्लांट कर रही हूँ। तो ये आप देख सकते हैं इसकी रूट कितने अच्छे से ग्रो कर गया है। तो इसको आज सेपरेट करके लगा लूँगी। समर में बादाम का प्लांट लगाया जाता है, तो इस टाइम पर आप भी अपने गार्डन में बादाम का प्लांट ऐड कर सकते हैं। तो इसको लगाने के बाद मैं तीन चार दिन के लिए शेड में रखूँगी। छायादार जगह में रखने पर इसकी रूट अच्छे से मिट्टी को पकड़ लेगा और ये सेट हो जाएगा यहाँ पे। तो इसके बाद हम मैं पानी डाल लूँगी और इसको सेट में रख लूँगी। तो ये है मेरा बेबी सनरोज का प्लांट, तो इसको भी मैंने कटिंग से ग्रो की थी। ये आप देख सकते हैं कटिंग कितनी अच्छे से ग्रोथ कर गई है। तो यहाँ पे इसकी भी मैं आज कटिंग लगा दूंगी, तो ये भी अच्छे से फ्लावरिंग करेगा समर में। ये भी आप देख सकते हैं फ्लावरिंग स्टेज पर है और कुछ दिन में ये अच्छे से फ्लावर से भर जाएगा। तो आप भी बहुत सारे फ्लावर प्लांट लगाइए और समर में अपने गार्डन को हरा भरा रखें। सो I hope दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। ऐसे ही ढेर सारी गार्डनिंग इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thanks for watching.